पलक और इब्राहिम की लव स्टोरी को मम्मी अमरिता ने दिया ग्रीन सिगनल, बेटे की रूमर्ड गल्फरेंड संग अमरिता ने गोवा में मनाया फैमिली विकेशन, एरपोर्ट पर खुली पटोदी जोर मिस्तिवारी के सीख्रेट विकेशन की पोल, इब्राहिम सारा के ब सेफ अली खान के बड़े साहबजादे इब्राहिम अली खान और श्वेता तिवारी की बेटी पलक की लव स्टोरी को सुर्ख्यों मिला दिया है और वज़ा बना है ग्रीन सिगनल, नाना सडक वाला ग्रीन सिगनल नहीं, बलकि वो ग्रीन सिगनल जो अमरिता सिंग ने बेटे इब्राहिम और उनकी रूमर्ट गर्लफरेंड पलक तिवारी को दे दिया है। गॉसिप्स के गल्यारों में जोर शोर से चर्चा हो रही है कि बीते दिनों अमरिता सिंग, बेटी सारा अली खान, बेटे इब्राहिम और उनकी गर्लफरेंड पलक तिवारी के साथ ग कोवकेशन की चोरी नेटिजन्स ने पकड़ ली है। दरसल बीते दिन ये सब ही मुंबई एरपोर्ट पर स्पॉट हुए। सारा अली खान, अमरिता सिंग, इब्राहिम अली खान और पलक तिवारी को एक साथ एक ही वक्त पर लेकिन अलग-अलग मुंबई एरपोर्ट से बाहर निकलते हुए देखा गया। पर स्पॉट किया, जो की ब्लाक टी-शर्ट और जॉगर्स में फ्रीटी दिख रही थी। अपनी इस पोस्ट में सारा ने भाई इब्राहिम को भी टाग किया था। सारा ने अपने पोस्ट में मौम अमरिता की छलक नहीं दिखाई थी। लेकिन नेटिजन्स तो यही कयास लगा रहे हैं कि इस बार अमरिता सिंग, सारा, इब्राहिम और पलक ये सभी मीडिया के कैमरों से छपकर गोवा में एक साथ छुटिया मना रहे थे। और लाग छुपाने के बावजूद मुंबई पहुँचते ही इनके इस सीक्रिट विकेशन की पोल खुल गई। ऐसे आपको याद दिला दें कि इससे पहले भी पलक को पटौदी इसके साथ विकेशन पर जाते हुए देखा गया था। तब पलक सारा और इब्राहिम के साथ गोवा में छुटिया मनाने गई थी। तब अमरिता इन तीनों के साथ मौजूद नहीं रही थी। लगने इस बार तो अमरिता ने भी इन्हें गोवा विकेशन में जॉइन किया है। जिसके बार लोग यही मान रहे हैं कि अमरिता सिंग को बेटे इब्राहिम और पलक तिवारी की लव स्टोरी से कोई अबजेक्शन नहीं है। बेटे की पसंद अमरिता को भी पसंद है।